मेरे YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग कक्षा सात में जे के द्वारा प्रदत्त हिंदी पुस्तिका में पाठ चौदह मुक्ति का क्वेश्चन आंसर देखेंगे, जिसके लेखक है श्याम व्यास। आज का हमारा पहला प्रश्न है मुक्ति पाठ का कि यह कैसे पता चलता है कि चिड़िया के गृह प्रवेश का मौसम शुरू हो गया है? तो इसका उत्तर होगा, अक्टूबर नवंबर के महीने में चिड़ियों का दीवार पर टंगी किसी पेंटिंग के पीछे, अलमारी के ऊपर, बुक शेल्फ के अंदर अथवा बाथरूम या ड्रेसिंग टेबल के आजू बाजू में तिनकों को लाकर ची ची का शोर कर यह बता देती है कि चिड़ियों के गृह प्रवेश का मौसम शुरू हो गया है। प्रश्न संख्या दो है, चिड़िया के गृह प्रवेश पर शुरुआत में घर वालों की क्या प्रतिक्रिया हुई और बाद में उसमें क्या बदलाव आया? तो इसका उत्तर होगा, चिड़ियों के गृह प्रवेश पर शुरुआत में घर वालों में काफ़ी खींच और विरोध भरा हुआ था और वह उसे निकालना चाहते थे, परंतु बाद में उन चिड़ियों के साथ घर वालों का आत्मीय संबंध बन गया। प्रश्न संख्या तीन है, लेखक के घर में घोंसला बनाने के लिए चिड़िया ने क्या क्या प्रयत्न किए? तो इसका उत्तर होगा, लेखक के घर में घोंसला बनाने के लिए चिड़िया ने बाथरूम में, ड्रेसिंग टेबल के आजू बाजू में तिनका बिखेरना शुरू कर दिया। जितनी बार लेखक उसे भगाते, वह उतनी बार रस्सी का टुकड़ा, पत्ते, छोटे बड़े तिनके जैसी कई चीज़ें लाकर फिर से घोंसला बनाने लगती। प्रश्न संख्या चार है, लेखक की पत्नी और उसकी पोती ने लेखक के किस व्यवहार पर ठहाका लगाया? तो इसका उत्तर होगा, चिड़िया द्वारा लेखक की पुस्तक पर बीट के निशान बना देने से लेखक चिड़िया पर नकली गुस्सा कर रहे थे, जिससे चिड़िया भी चींची करके लेखक का विरोध कर रही थी, जिसे देखकर लेखक की पत्नी और पोती जोर जोर से ठहाका लगाने लगे। प्रश्न संख्या पाँच है, घर के लोगों ने चिड़िया को घोंसला बनाने से रोकने के लिए क्या क्या उपाय किए? तो इसका उत्तर होगा, घर के लोगों ने चिड़िया को घोंसला बनाने से रोकने के लिए तिनकों को घर से बाहर फेंक दिया और चिड़ियों को खदेड़ने का भी काम किया। घर के सारे खिड़की दरवाजे तक बंद कर दिए और उजाले दान पर भी कपड़ा बांध दिया था। प्रश्न संख्या छः है, कहानी के आधार पर सिद्ध कीजिए कि मुक्ति का सुख केवल मुक्ति पाने वाले को ही नहीं मिलता, बल्कि उनको भी प्राप्त होता है जो दूसरों को मुक्त करने में सहायक होते हैं। तो इसका उत्तर होगा, लेखक के सामने घर वाले, सामने वाले घर में अनजाने में ही बंद हुई दूसरी चिड़िया की व्यथा और बेबसी के प्रति लेखक और उसके परिवार की संवेदना का मार्मिक चित्रण इस कहानी में हुआ है। बंद चिड़िया की को मुक्त करने में लेखक को अपूर्व सुख मिलता है।
सातवां प्रश्न है, कहानी में चिड़ियों के संबंध में कौन सी तीन स्थितियाँ आई हैं? इन तीनों स्थितियों पर लेखक की क्या प्रतिक्रिया हुई? तो उत्तर होगा, कहानी में लेखक के सामने पहली स्थिति तब थी जब चिड़िया घोंसला बनाने आई थी और लेखक उस पर क्रोधित हो रहे थे। दूसरी स्थिति तब थी जब उस चिड़िया से लेखक का आत्मीय संबंध बन गया था। और तीसरी स्थिति तब थी जब सामने वाले घर में अनजाने में बंद चिड़िया को लेखक मुक्त कराकर अपूर्व सुख का अनुभव कर रहा था। प्रश्न संख्या आठ है, दोनों की शैतानी धूप पर ओस की पहली बूंद की तरह ताजगी भरी और प्यारी थी। इस कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर होगा, उपर्युक्त कथन चिड़िया और लेखक की पोती चिंकी के लिए आया है। दोनों बच्चे थे और दोनों की शैतानी निश्चल और बिना किसी स्वार्थ के थी। तो ये हमारे प्रश्न उत्तर थे। आशा है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।